Hello student, तो आपका स्वागत है मेरे इस YouTube channel Aurangzeb math king पर। तो चलिए आज हम आप लोगों को बताएंगे क्लास ट्वेल्थ का N C E R T solution integration. Integration का आज हम आप लोगों को सॉल्यूशन कराएंगे seven point one, exercise seven point one का हम आप लोगों को सॉल्यूशन बताने जा रहे हैं Integration का। तो आप लोग वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा और बहुत ही इजीली हम आप लोगों को समझा देंगे, ठीक है। तो इसका पहला क्वेश्चन देखते हैं। Integration में आप लोग याद रखिएगा कि डिफ्रेंसिएशन का क्या होता है, ये अपोजिट होता है, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन का पहला क्वेश्चन। देखिएगा पहला क्वेश्चन हमको इंटीग्रेट करने के लिए बोल रहा है साइन टू एक्स का Integration करना है, ठीक है। साइन टू एक्स का Integration देखिए बहुत ही ईजी है, आप लोगों को पता होगा कि साइन का Integration क्या होता है, साइन का Integration कॉस होता है, लेकिन माइनस में होता है, याद रखिएगा। साइन का Integration क्या होता है, माइनस कॉस एक्स होता है, तो कॉस एक्स के स्थान पे तो टू एक्स है। और याद रखिएगा इसमें क्या होता है, चेन रूल जैसे हम लोग डिफ्रेंसिएशन में पढ़ते थे ना कि टू से गुना करते थे, sine x sine two x into two x का डिफ्रेंसिएशन टू, तो इंटू में टू लिखते थे, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को डिवाइड में करना है, ठीक है। डिफ्रेंसिएशन Integration एक दूसरे के अपोजिट होता है, ठीक है। तो यहाँ से गुना होता था, चेन रूल लगाते थे तो डिफ्रेंसिएशन में, लेकिन यहाँ पे डिवाइड में होगा, ये बात आप लोग याद रखिएगा। प्लस में ये सी हो जाएगा। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखते हैं। कांस्टेंट इसलिए लगाना है, कांस्टेंट यहाँ पे जरूर लगाना है क्योंकि यहाँ पे ये इनडेफिनिट है, ठीक है। इसका अगर आप लोग डिफ्रेंसिएशन करिएगा तो ये आ जाएगा साइन टू एक्स आ जाएगा। जैसे इसका डिफ्रेंसिएशन जैसे हम लोग करेंगे तो क्या आ जाएगा, कॉस का डिफ्रेंसिएशन देखिए हम आप लोगों को बता देते हैं, इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो ये क्वेश्चन ही आ जाएगा। माइनस कॉस का differentiation minus minus sine two x हो जाएगा ना, इंटू टू हो जाएगा, और नीचे तो टू रहेगा ही, और सी का जीरो हो जाएगा। देखिए ये कट गया, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, साइन टू एक्स आ गया, ठीक है। तो आप लोगों को बता दें कि जैसे Integration और डिफरेंशिएशन एक दूसरे के अपोजिट है, अगर Integration करके फिर डिफरेंशिएशन कर देंगे तो वहीं पे आ जाएंगे, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन दूसरा देखते हैं, भी बहुत ही आसान है। कॉस का Integration करना है कॉस थ्री एक्स का, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉस का साइन थ्री एक्स होता है, ठीक है, साइन थ्री एक्स और एक्स के कोएफिशिएंट से डिवाइड कर देना, तो ये इसका आंसर हो जाएगा sine three x upon three plus c, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ई का पावर टू एक्स, तो इसका Integration कैसे करेंगे, ई का पावर टू एक्स का ई का पावर टू एक्स ही होगा, और इसके एक्स के कोएफिशिएंट से हम लोग डिवाइड करते हैं, याद रखिएगा एक्स के कोएफिशिएंट से हम लोग क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, तो इसका आंसर ये आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, fourth number, a x plus b का whole square. Fourth number question है ए एक्स प्लस बी का होल स्क्वायर, इसका हम लोग को Integration करना है, तो याद रखिएगा इसको होल स्क्वायर भी तोड़ के कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट भी हम लोग कर सकते हैं। एक्स का पावर एन का आप लोगों को फार्मूला याद होगा कि एक्स का power n plus one बटा n plus one plus c होता है, ठीक है। तो ये फार्मूला हम लोग लगा करके इसको सॉल्व कर सकते हैं इजीली डायरेक्ट, ठीक है। तो इसका ए एक्स प्लस बी का power two plus one upon two plus one हो जाएगा प्लस सी। ये तभी फार्मूला लगा सकते हैं जब ये अंदर में क्या हो, लीनियर हो। लीनियर मतलब एक्स का डिग्री वन होगा तभी लगाएंगे, अगर एक्स स्क्वायर होता तो इस तरह से हम लोग नहीं कर सकते थे, ठीक है। ये आप लोग याद रखिएगा। तो ए एक्स प्लस बी का power three upon three plus c हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। इसको क्यूब पे तोड़ दीजिए, ठीक है, क्यूब पे भी तोड़ सकते हैं, ए प्लस बी का होल क्यूब पे, तो इसको होल स्क्वायर पे भी तोड़कर बना सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं five number, sine two x minus four into e का पावर थ्री एक्स। अगर Integration माइनस या प्लस में हो तो इसको हम Integration को सेपरेट कर सकते हैं। इसको हम क्या लिख सकते हैं, sine two x into d x minus जो कॉन्स्टेंट रहता है उसको हम लोग बाहर कर देंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे sine two x into d x minus four into e का power three x into d x हो जाएगा। चलिए यहाँ पे साइन टू एक्स का Integration क्या होगा, minus cos two x upon two. Sine का Integration याद रखिएगा माइनस में होता है, minus cos two x upon two. ये फार्मूला आप लोग थोड़ा सा जरूर देख लें एक बार, ठीक है, तब ये ज़्यादा समझ में आएगा। तो ये इसका क्या हो जाएगा, cos two x upon two minus four into e का power three x upon three plus c हो जाएगा। तो ये इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा साइन का Integration माइनस कॉस होता है, तो इसका ये आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। चलिए ये क्वेश्चन है six number. Six number question को कैसे बनाएंगे, इसको भी अलग अलग सेपरेट कर देंगे। फोर कांस्टेंट है बाहर रखिएगा, ई का power three x d x plus one d x, ठीक है। तो इसको देखिए, तो इसको देखिए फोर इंटू ई का पावर थ्री एक्स का तो ई का पावर थ्री एक्स ही होगा, और एक्स के कोएफिशिएंट से हम लोग डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। और डी एक्स का Integration याद रखिएगा, डी एक्स का Integration एक्स होता है, ठीक है। एक बात आप लोगों को बताते हैं कि अगर डी थीटा का Integration पूछे कोई तो क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। डी डी यू का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, you plus सी हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा डी यू का डिफरेंस, डी यू का Integration क्या हो जाएगा, you plus सी हो जाएगा। मतलब डी के साथ जो भी रहेगा उसका Integration वही होता है, ठीक है। तो ये आप लोग को पता होना चाहिए। जैसे हम आप लोग को बताते हैं, इसको अगर हम इसको करना चाहें तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक्स का पावर जीरो लिख सकते हैं ना। और फार्मूला क्या होता है, फार्मूला आप लोगों को पता होगा कि पावर में एक जोड़ते हैं उतना ही से हम लोग क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। तो ये एक्स का power one by one plus c मतलब एक्स एक्स प्लस सी हो जाएगा, इसलिए हम बोल रहे थे, ठीक है। तो इसको आप लोग को याद होना चाहिए। तो याद हो गया। अब डी एक्स का Integration क्या हो गया, एक्स प्लस सी, तो इसका ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं सेवन नंबर। तो सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, x square into one minus one by x square into d x. तो इसको गुना कर दीजिए, गुना जैसे करिएगा एक्स स्क्वायर, इसमें जैसे गुना होगा क्या हो जाएगा, x square into one by x square into d x हो जाएगा, तो ये कट जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का integration x cube by three minus one फिर होगा तो वन का Integration एक्स प्लस सी हो जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं एट नंबर क्वेश्चन।
देखिए ये एट नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, इसका क्वाड्रेटिक है तो क्वाड्रेटिक है तो इसका Integration कैसे करेंगे, अलग अलग इसको भी कर दीजिए। ए कांस्टेंट है बाहर तो एक्स स्क्वायर डी एक्स हो जाएगा, बी कांस्टेंट है बाहर एक्स डी एक्स हो जाएगा, सी कांस्टेंट है बाहर तो डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ए इंटू एक्स स्क्वायर का Integration क्या हो जाएगा, x cube by three plus b x square by two plus c x plus c हो जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, नाइन नंबर क्वेश्चन। देखिए नाइन नंबर क्वेश्चन बोल रहा है two x square plus e का पावर एक्स, तो हम क्या करेंगे, इसको टू कांस्टेंट है बाहर, एक्स स्क्वायर डी एक्स हो जाएगा प्लस ई का पावर एक्स डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो टू एक्स स्क्वायर का integration x cube by three plus e का पावर एक्स का ई का पावर एक्स हो जाएगा, इसका ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए टेन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, root x minus one by root x का होल स्क्वायर, तो इसको होल स्क्वायर पे तोड़ दीजिए, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, रूट एक्स का square plus one by root x का whole square minus two a b, two a b, ठीक है, इंटू में क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा। देखिए तो ये कट जाएगा, ये रूट एक्स का स्क्वायर ये भी खत्म, रूट से स्क्वायर खत्म, स्क्वायर से रूट खत्म, तो x plus one by x हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा इंटू डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इसको अब अलग अलग कर देंगे, सेपरेट कर दीजिए इसको, तो एक्स डी एक्स हो जाएगा प्लस में one by x d x हो जाएगा, माइनस में टू डी एक्स हो जाएगा, टू कॉन्स्टेंट था बाहर। एक्स का Integration क्या होगा, x square by two plus one by x का लॉग एक्स होता है, याद रखिएगा, लॉग एक्स का differentiation one by x, तो वन बाई एक्स का integration log x, two d x का Integration एक्स प्लस सी हो जाएगा, तो ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन में क्या दिया है, x cube plus five x square minus four upon x square, ठीक है। तो इसका Integration कैसे करेंगे, इसको अलग अलग कर दीजिए, यहाँ पे x cube upon x square हो जाएगा mine plus five x square upon x square minus four by x square हो जाएगा, ठीक है, इंटू डी एक्स। चलिए इसको कैसे करेंगे, ये कटेगा तो यहाँ पे एक्स बचेगा, ये भी कटेगा तो यहाँ पे फाइव बचेगा, ये क्या लिख सकते हैं इसको फोर इंटू एक्स स्क्वायर ऊपर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा, ठीक है, डी एक्स। अब यहाँ के बाद देखिएगा एक्स का Integration कैसे करेंगे, पावर वन है तो एक्स स्क्वायर बाई टू हो जाएगा, फाइव तो कॉन्स्टेंट है बाहर हो जाएगा, ठीक है, तो फाइव डी एक्स का Integration एक्स हो जाएगा। अब फोर इंटू इसमें क्या करेंगे, एक जोड़ेंगे उतना ही से हम लोग डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा देखिएगा, x square by two plus five x minus, ये देखिए माइनस वन आ जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा, ठीक है, तो फोर इंटू एक्स का power minus one plus c, तो इसको x square by two plus five x plus four upon x हो जाएगा प्लस सी, इसका ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। I hope आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप लोगों को इस तरह का वीडियो टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों को नेक्स्ट क्लास में बताएंगे, ठीक है।